दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा अपने फेसबुक अकाउंट को हैक होने से कैसे बचाएं। जी हां दोस्तों, अगर आप भी अपने फेसबुक अकाउंट को हैक होने से बचाना चाहते हो तो वीडियो में आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए, वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों कौन नहीं चाहता है अपने फेसबुक अकाउंट को हैक होने से बचाने के लिए। तो अपने फेसबुक अकाउंट को हैक होने से बचाने के लिए सबसे पहले आपको फेसबुक ऐप को ओपन करना है। तो यहाँ पे मैं फेसबुक ऐप को ओपन कर लेता हूँ। फेसबुक ऐप को ओपन करने के बाद अपने प्रोफाइल पे आपको चले जाना है और यहाँ पे आपको सेटिंग्स वाले सिंबल पे क्लिक करना है और यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे फिर से क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे दो सेटिंग्स बताऊंगा, आपको ध्यान से इन दोनों सेटिंग्स को आपको कर लेना चाहिए, तभी अपना फेसबुक अकाउंट को हैक होने से आप बचा सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिले where you are logged in, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फेसबुक अकाउंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं अपने फेसबुक अकाउंट कितने सारे डिवाइस पे आपका लॉगिन किया हुआ है, देख सकते हैं। देखिए अगर ये सारे डिवाइस आपका ही है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाले हैं। अगर दूसरा का डिवाइस पे आपका लॉगिन किया हुआ है तो यहाँ से आप सभी को आप लॉग आउट कर सकते हो। जितने सारे डिवाइसेस में लॉगिन किया हुआ है उन सारे डिवाइसेस से आप लॉग आउट कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो उसके लिए आपको स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे पे आपको देखने को मिल रहा है select devices to log out, तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सभी को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपका ही है तो आपको सभी को सिलेक्ट नहीं करना है, जो आपका डिवाइस है उसको आपको छोड़ देना है। तो यहाँ पे मैं सभी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने सभी को सिलेक्ट कर दिया। इसके बाद आपको नीचे पे देखने को मिले लॉग आउट, तो लॉग आउट पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लॉग आउट पे फिर से क्लिक कर देना है। और देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं, दूसरा डिवाइस पे लॉगिन अभी नहीं है, सभी डिवाइसेस से अभी लॉग आउट हो चुके हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ से अभी बैक कर लेता हूँ और मैं आपको एक सेटिंग्स बताऊंगा, उस सेटिंग्स को आपको करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ से अभी बैक कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन। तो यहाँ पे टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपने फेसबुक आईडी पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पे अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड आपको डालना है। तो यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ। पासवर्ड को डालने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है और इसके बाद इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा टेक्स्ट मैसेज वाला यहाँ पे ऑथेंटिकेशन ऑन किया हुआ है, यानी कि मैं अपने फेसबुक आईडी को दूसरे डिवाइस में लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे मुझे एक सिक्स डिजिट का कोड मांगेंगे, तो वो कोड आपका मोबाइल नंबर पे जाएगा। जो मोबाइल नंबर दे करके आप यहाँ पे इनेबल करके रखोगे वही मोबाइल नंबर पे वो ओटीपी जाएंगे। तो यहाँ पर ही अपने मोबाइल नंबर को ऐड करके रखना है, और नहीं तो जिस डिवाइस पे अपने फेसबुक आईडी को लॉगिन करके रखे हो उसी डिवाइस के थ्रू के ऐप से भी टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को ऑन कर सकते हो। तो मैं आपको बता दूं, अपने मोबाइल नंबर से ही ऑन करके रखोगे तभी आपका फेसबुक अकाउंट बहुत ज्यादा सिक्योर रहेगा। मान लिया आपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड किसी को पता चल भी गया तो वो अपना फेसबुक अकाउंट को लॉगिन नहीं कर सकता है। वो जैसे ही पासवर्ड को डालेगा, पासवर्ड को डालने के बाद आपके पास एक ओटीपी आएंगे, उस ओटीपी को वहां पे डालेगा वो बंदा, तभी आपका फेसबुक अकाउंट को वो लॉगिन कर सकता है। तो इसीलिए आपको अपने फेसबुक आईडी का टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को अपने मोबाइल नंबर से आपको ऑन करके रखना है। तो यहाँ से अभी बैक कर लेता हूँ। तो आज का वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ एक घंटे का बटन है उससे नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे हर अपडेट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले। तो चले तो मिलता है अगले वीडियो में एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।